हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू टेस्ट अन्फोल्ड, आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं स्टॉबरी ड्रिंक, स्टॉबरी मोक्टेल बनाएंगे बहुत ही कूल, रिफ्रेशिंग और स्पार्कलिंग सा ट्रिंक होता है, इसे बनाना बहुत आसान है, इसे आपने काफी बार रेस्टेंट में तो पी आई होगा, लेकिन आज हम इसे घर पे बना के ट्राइ करेंगे जब भी आपके घर पे कोई भी छोटा सा गेट टुगेधर हो, कुछ फ्रेंड्स आए या कुछ कैस्ट आए हो है, तो आप इसे एक बार ज़रूर से बना के ट्राइ करें तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट रगे कर आप हमारे चैनल को पहली बार आए, तो फ्लीज इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, और बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि आपको मारे आने वाले वीडियो को कर सकते हैं, फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी अड़ कर देंगे, इसे हलका सा और मडल करेंगे, अब हमें एक जार चाहिए, उसमें डाल देंगे कुछ लेमन स्लाइसे, फिर इसमें कुछ मिंट लेवस्ट एड़ कर देंगे, और दोनों चीजों को अच्छे से मडल कर पर हमारे ड्रिंक में आ जाए अब इसमें स्ट्रॉबरी जो क्रेश है उसको स्ट्रेइन कर लेंगे फिर इसमें एड़ कर देंगे कुछ आइस क्यूब्स कुछ लेमन स्लाइसे डाल देते हैं इसके अंदर थोड़े से पुदीने के पत्ते डाल देते हैं और ये एक-दो स्ट्रॉबरी स्लाइसे ताकि हमारा जो ट्रिंक है वो सुन्दर दिखे थोड़े से मिंट लीव्स और एड़ कर देते हैं अब हम इसमें डाल देंगे 60 ml के लगवग शुगर सिरप अब इसे सोडा से फिल कर देंगे तो यह मैंने प्लेन जो क्लब सोडा आता वही लिया है तो वो इसमें डाल देंगे इसे हलका सा स्टर कर देते हैं तो यह देखिए एक डम रेस्टरंट के जैसा हमारा स्टॉबरी मोकेल बनके तयार है तो फ्रेंट्स आप भी इसे एक बास जरूर से बना के ट्राइ करें और आपका जो भी एक्स्पीरियन्स है वो हमें हमारे कमेंट बॉक्स में बताए और हमें ये भी बताएं कि आपको मारा वीडियो कैसा लगा अगर आपको अच्छा लगा तो फ्लीज इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर जरूर से फोलो करें हमसे जुड़े रहने के लिए आपसे फिर मिल देखने ही रसिपी के साथ, थैंक्स फॉर वाचिंग